क्या आप जानते हैं Maharashtra और Gujarat को एक रेलवे स्टेशन का एक टेबल डिवाइड करता है? उस रेलवे स्टेशन का नाम है नवापुर रेलवे स्टेशन। ये रेलवे स्टेशन का पुलिस स्टेशन और टिकट काउंटर Maharashtra साइड में है और स्टेशन मास्टर का ऑफिस और वेटिंग रूम Gujarat साइड में है। एक Maharashtra साइड में शराब पी सकते हैं आप और Gujarat साइड में आप जाएंगे तो शराब आपको नहीं मिलेगा। तो क्या ये Maharashtra और Gujarat पहले से ही डिवाइडेड था कि ये एक अनडिवाइडेड स्टेट था? इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और मेरा नाम roshanjha है, आप stepbystep का youtube चैनल देख रहे हैं। नमस्कार। आज जब आप इंडिया के मैप को देखेंगे 2022 में, जितने भी राज्य आपको दिखेंगे, जैसे कि Gujarat में Gujarati बोलने वाले ज़्यादातर लोग हैं, Maharashtra चले आइए वहाँ मराठी बोलने वाले ज़्यादातर लोग हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड साइड चले जाइए bhojpuri, maithili, angika ज़्यादातर ये भाषा बोलने वाले लोग हैं। बंगाल चले जाइए बंगाली बोलने वाले ज़्यादातर लोग हैं। आंध्रा चले आइए वहाँ telgu भाषा बोलने वाले ज़्यादातर लोग हैं। तो आज जब हम इंडिया के मैप को देखेंगे ना, तो जितने भी स्टेट्स, जितने भी राज्य दिखाई दे रहे हैं आपको, वो भाषा के आधार पे ही डिवाइडेड हुए हैं। तो क्या ये आज़ादी से पहले ऐसे ही था या फिर ये आज़ादी के बाद भाषा के आधार पर राज्य बना? इसी विषय के ऊपर आज हम चर्चा करेंगे। जिस समय भारत आज़ाद हुआ उस समय लगभग भारत में पाँच सौ पैंसठ रियासतें थी और सत्रह ब्रिटिश के प्रोविंसेस थे। रियासतों में हैदराबाद, जूनागढ़, सौराष्ट्र, कश्मीर, ये सब रियासतें थी। और ब्रिटिश के जो सत्रह प्रोविंसेस थे उसमें Bombay presidency, Madras presidency, Bihar presidency, Assam presidency, ऐसे करके लगभग सत्रह प्रेसिडेंसीज यानी प्रोविंसेस थे जिनके ऊपर ब्रिटिश हुकूमत डायरेक्ट राज करती थी। आज़ादी से पहले कांग्रेस के जितने भी लोग थे, जिसमें महात्मा गांधी से लेके सरदार वल्लभ भाई पटेल से लेके बाल गंगाधर तिलक, सब यही चाहते थे कि कांग्रेस की आवाज़ हर जगह पहुंचे, इसके लिए भाषा के आधार पे ही प्रांत बने। लेकिन भारत की आज़ादी के बाद पंडित nehru और सरदार वल्लभ भाई पटेल का ये जो सोच था वो बदल गया और वो लोगों ने सोचा कि अगर भाषा के आधार पे हम बनाएंगे राज्यों को तो फिर भारत की जो एकता और अखंडता है, यूनिटी और इंटीग्रिटी है, उसके ऊपर कहीं असर ना पड़ जाए। भारत में सबसे पहले अगर किसी व्यक्ति ने भाषा के आधार पे एक अलग राज्य की मांग की थी तो वे थे मधुसूदन सेन। इन्होंने 1895 में ही odisha, जो उस समय बिहार प्रोविंस का हिस्सा हुआ करता था, उसको उड़िया बोलने वाले जितने लोग थे उनके लिए एक अलग odisha राज्य का गठन किया जाए। उनकी ये मांग 40 साल बाद 1936 में पूरी हुई, जब ब्रिटिशर्स ने बिहार प्रोविंस से उड़िया प्रोविंस को अलग करके एक अलग राज्य का दर्जा दिया। तो उसके बाद पूरे भारत से जगह जगह से ये आवाज़ उठने लगी कि भाषा के आधार पर राज्यों को डिवाइड किया जाए। तो उस समय 1940 में, जनवरी 1940 में Maharashtra, जो उस समय Bombay प्रेसिडेंसी का हिस्सा हुआ करता था, वहाँ एक संगठन बना पुणे में, जिसका नाम था संयुक्त महासभा। जन, उनका मांग यही था कि मराठी बोलने वाले जितने लोग हैं, हमको एक अलग राज्य का दर्जा दिया जाए Maharashtra नाम से, और Bombay उसका कैपिटल या फिर राजधानी रखा जाए। लेकिन क्योंकि उस समय पूरे दुनिया में सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था और भारत में भी भारत छोड़ो आंदोलन या फिर क्विट इंडिया मूवमेंट चल रहा था, तो इस मांग को ठंडे बस्ते में रख दिया गया और भारत की आज़ादी के लिए सब लोग जुट गए थे। लेकिन उसके बाद फिर 1946 में ये लोगों ने मिलकर वापस एक संगठन बनाया जिसका नाम था संयुक्त Maharashtra परिषद। और उसके बाद जब अगले ही साल भारत आज़ाद हुआ तो ये मांग हर जगह से उठने लगी। उस समय मद्रास प्रेसिडेंसी का हुआ हिस्सा हुआ करते थे, जिसमें आज आप तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, ये सब का हिस्सा और andharapradesh, यहाँ पे telgu भाषा बोलने वाले लोग ज़्यादा थे। इनकी अलग मांग उठने लगी कि हमको एक आंध्रा नाम से एक अलग स्टेट, andharapradesh नाम से एक अलग स्टेट बना बना के दिया जाए। तो इतना प्रेशर जब भारत सरकार के ऊपर बनाया गया था हर जगह से, तो 1948 में पंडित जवाहरलाल nehru, जो उस समय के हमारे प्रधानमंत्री थे, उन्होंने एक कमीशन का गठन किया। उसका नाम था लिंग्विस्टिक प्रोविंसेस कमीशन या फिर dharcommission. एस के धार इसके चेयरमैन बनाए गए थे। इनको ये जिम्मेदारी सौंपी उन्होंने कि आप पूरे भारत को स्टडी करिए और ये रिपोर्ट दीजिए भारत के संविधान, भारत के कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को, संविधान सभा को, कि भाषा के आधार पर राज्य बनाना क्या फिजिबल रहेगा, क्या जायज़ रहेगा। इन्होंने तीन महीने के अंदर ही एक रिपोर्ट सौंपी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को और ये बताया कि ऐसा करना फिजिबल नहीं होगा। तो इस मांग को भारत की सरकार ने ठंडे बस्ते में रख दिया। लेकिन लोगों का आंदोलन तो हर जगह पे जारी ही था। और एक उसके बाद उन्नीस सौ बावन में, 1952 में दिसंबर 15 तारीख को एक ऐसी घटना घटी जिसने इस पूरे आंदोलन का पूरे देश भर में रंग रूप ही बदल दिया। वो घटना ये थी कि telgu भाषा बोलने वाले एक व्यक्ति थे, उनका नाम था pottisriramulu. इन्होंने लगभग छप्पन से सत्तावन दिन तक बिना कुछ खाए अमरण आंदोलन किया था और ये मांग रखी थी कि telgu भाषा बोलने वाले जितने लोग हैं इनके लिए एक अलग राज्य andharapradesh नाम से बनाया जाए।
इस घटना के बाद भारत सरकार बहुत ही बैकफुट पे आ गई थी और पंडित nehru ने अगले तीन दिन के बाद ही आके 19 दिसंबर 1952 को, उन्नीस सौ बावन को आके ये डिक्लेयर किया मीडिया में कि हम andharapradesh को एक अलग राज्य का दर्जा देंगे। और उसके बाद उन्होंने एक वापस से एक कमीशन को गठित किया और उसका नाम रखा गया स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन। और इसकी जिम्मेदारी, इसकी चेयरमैनशिप उन्होंने फजल अली, अली नाम के एक रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज को दी थी। और इनका रिपोर्ट दो साल बाद इन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को या फिर पार्लियामेंट को दिया और ये बताया कि कई हद तक ये फिजिबल है, ऐसा हम कर सकते हैं। और उन्होंने लगभग चौदह राज्य और छः यूनियन टेरिटरीज़ जो कि सेंट्रली एडमिनिस्टर्ड होंगे, ये हम बना सकते हैं। लेकिन उसमें इन्होंने Bombay के लिए क्या कहा था? Bombay के लिए इन्होंने कहा था कि बाई बाईलिंगुअल रखा जाए, इसको द्विभाषीय रखा जाए, जिसमें मराठी बोलने वाले और Gujarati बोलने वाले दोनों लोग रहें। और विदर्भा को इन्होंने एक अलग राज्य का दर्जा दिया था। तो यहाँ के लोग, Maharashtra के लोग इसके ऊपर और भड़क गए थे। आ, दो महीने के अंदर ही नवंबर 1955 को मुंबई के फोर्ट में फ्लोरा फाउंटेन हुतात्मा चौक, जिसे आज हम जानते हैं, वहाँ पे ये लोग ने एक प्रोटेस्ट निकाला था संयुक्त Maharashtra परिषद के कार्यकर्ताओं ने, जिसके ऊपर उस समय की सरकार, मोरारजी देसाई Bombay State के उस समय चीफ मिनिस्टर हुआ करते थे, उस समय की सरकार ने इनके ऊपर गोलियां चलाई और लगभग 106 से ज़्यादा लोग इसमें मारे गए थे, जिसके वजह से Bombay State का माहौल बहुत ही टेंस हो गया था। और इतने लोगों की जान गई ये बोल के उस समय भारत सरकार में जो वित्त मंत्री हुआ करते थे, फाइनेंस मिनिस्टर हुआ करते थे nehru के कैबिनेट में, nehru जी के कैबिनेट में, सी डी देशमुख, इन्होंने भी अपना रेजिग्नेशन दे दिया था। तो और तत्काल प्रभाव से उस समय मोरारजी देसाई को मुख्यमंत्री पद से हटा के किसी एक मराठी आदमी को हम चेहरा बनाएंगे, मुख्यमंत्री बनाएंगे, ये सोच के yashwantchavan को उस समय चीफ मिनिस्टर बनाया गया। लेकिन ये मामला बहुत ज़्यादा थमने का नाम नहीं ले रहा था। फिर उसके बाद जब दो साल बाद 1957 में इलेक्शंस हुआ Bombay State में, उस समय इंडियन नेशनल कांग्रेस को छोड़ के जितने भी जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज़ लड़ रहे थे उनके खिलाफ, सबको मिला के एक पार्टी बनाया गया जिसका नाम रखा गया संयुक्त Maharashtra समिति। और जब इन्होंने इलेक्शन लड़ा इलेक्शन लड़ा तो 400 में से Bombay State में उस समय gujarat और Maharashtra सब आते थे, उस समय 400 सीट हुआ था असेंबली का 396 के आसपास, उसमें से सिर्फ 230 के ऊपर कांग्रेस विजय हुई थी। जबकि और उसके और जबकि उन्नीस सौ बावन में जब इलेक्शन हुआ था, एक तरफा 300 में से लगभग 270 के आसपास कांग्रेस को सीट मिला था।
इस इलेक्शंस के बाद भारत की सरकार को ये एकदम अच्छे से समझ चुका था कि मराठी भाषा बोलने वाले जितने भी लोग हैं वो लोग Maharashtra को अलग राज्य जब तक नहीं बनाएंगे तब तक ये लोग मानने वाले नहीं हैं। तो उसके बाद लगभग दो से तीन साल बाद ही अप्रैल 1960 को भारत की सरकार ने पार्लियामेंट में एक बिल पास किया जिसका नाम था Bombay रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट। और उसके बाद फिर एक मई, फाइनली एक मई 1960 को महारा Bombay State जो था उसको दो हिस्सों में बांटा गया, एक Maharashtra State और एक Gujarat State। और Maharashtra State में विदर्भा को भी जोड़ा गया, लेकिन Maharashtra के जो साउथ साउथ Maharashtra में बेलगाम, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स को कर्नाटक में लिया गया, जिसकी लड़ाई आज भी आप लोग देखते होंगे कि Maharashtra सरकार और कर्नाटक सरकार के बीच में चलती रहती है बेलगाम डिस्ट्रिक्ट को लेके, वो जारी रहता है। मैं आज हम भारत में दहेज प्रथा को एक कुप्रथा मानते हैं और लेकिन ऐसा है नहीं, ये ऐसा नहीं कि सिर्फ भारत का चलन था। Bombay State के बारे में एक फैक्ट बताना चाहूँगा मैं आपको। सेवनटीन्थ सेंचुरी में एट्थ में 1661 को इंग्लैंड के चार्ल्स सेकेंड और पोर्चुगल के एक महारानी थी, उनका नाम था कैथरीन ऑफ ब्रगांजा, इनके बीच शादी हुआ था। और उस समय Bombay State जो था वो पोर्चुगल के पास था, पोर्चुगीज़ राज करते थे उसके ऊपर। दहेज में पोर्चुगीज़ ने कैथरीन महारानी जो थी, इनके पिताजी ने Bombay State को चार्ल्स सेकेंड को दहेज में दिया था। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको ये जो स्टोरी था कि Maharashtra राज्य कैसे बना, ये बताने में सफल रहा। और इसी तरीके के मज़ेदार और हिस्टोरिकल स्टोरीज़ अगर आपको देखना है तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।